हाँ बिल्कुल सही है। यहाँ पर देखिए जवाब देना है, उस पड़ोसी राष्ट्र की पहचान करें जिसके साथ भारत अपनी सबसे लंबी सीमा साझा करता है। यहाँ पर देखिए जवाब क्या होगा, तो यहाँ पर बांग्लादेश होगा। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा आपका, राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, बांग्लादेश। चार हजार, यहाँ पर देखिए डिस्टेंस याद रखिएगा कितनी है, चार हजार छियानवे दशमलव सात किलोमीटर है आपका, सबसे ज़्यादा है बांग्लादेश की। सबसे कम अगर हम बात करते हैं, सबसे कम हमारा अफगानिस्तान का है एक सौ छः, एक सौ छः किलोमीटर है अफगानिस्तान का सबसे कम है। चलिए आगे हम बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए जवाब देना है सर्दीय विषुव यानी रात दिन, यानी यहाँ पर आपको बताना है 2019 में, यहाँ पर बताना है कब था, है ना। यहाँ पर देखिए बताना है राइट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर तीन में। तो यहाँ पर देखिए आपका जवाब क्या होगा, देखिए विषुव क्या होता है, ये वर्ष का वह समय होता है जब सूर्य विषुवत रेखा पर दोपहर के समय लंबवत होता है, है ना। और इस समय इन दोनों गोलार्धों को समान प्रकाश एवं ऊर्जा भी प्राप्त होती रहती है। पृथ्वी पर दिन और रात की अवधि भी समान आपकी हो जाती है। ये स्थिति वर्ष में दो बार आपकी आती है, एक तो इक्कीस मार्च को आती है और दूसरी आती आती है आपकी तेईस सितंबर को। लेकिन जो बसंत वाला कहेंगे वह इक्कीस मार्च को, शरद वाला कहेंगे तेईस सितंबर को। सितंबर के आसपास वैसे भी गर्मी रहती है, सर्दी रहती है। अब बसंत ऋतु यानी फरवरी के बाद ही आता है ना इक्कीस मार्च, इस तरीके से भी आप याद रख रख सकते हैं। यहाँ पर आंसर क्या होगा, यहाँ पर ए नंबर होगा, शरद वाला होगा तेईस सितंबर। आगे हम बढ़ते हैं। कर्क रेखा निम्नलिखित में से किन राज्यों से होकर गुजरती है? देखिए भारत के आठ राज्यों से कर्क रेखा आपकी जाती है, है ना, आठ राज्यों से जाती है। हाँ बिल्कुल सही है। चलिए बिल्कुल देखिए जवाब सही दिया गया है। यहाँ पर आठ राज्यों से जाती है, कौन से राज्यों से नहीं जाती है आपको बताना है। तो यहाँ पर देखिए आपका आंसर बताइए क्या होगा, किन राज्यों से होकर जाती है? देखिए आपके राज्य कौन कौन से हैं, गुजरात है, मध्य प्रदेश है, राजस्थान, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल, झारखंड, त्रिपुरा और मिजोरम से होकर जाती है। यहाँ पर विकल्प नंबर सी होगा, वन टू फोर होगा, ठीक है ना, वन टू फोर होगा, यानी गुजरात भी है, झारखंड भी है आपका, और यहाँ पर आपका क्या है, मिजोरम भी है, असम नहीं है, ठीक है ना, असम से नहीं जाती है। चलिए आपका आंसर होगा विकल्प नंबर यहाँ पर सी होगा। आगे हम बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा जिला भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर है? यहाँ पर देखिए जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा, कौन सा जिला भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर है? तो यहाँ पर देखिए जवाब हो जाएगा विकल्प नंबर यहाँ पर कौन सा होगा, किन्नौर होगा। यहाँ पर आंसर आपका हो जाएगा सी नंबर। हिमाचल प्रदेश का किन्नौर जिला अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित है। यहाँ पर इस जिले की सीमा जो है तिब्बत के साथ लगती है। तिब्बत कहाँ पर है, चीन पे। आगे बढ़ते हैं। इनमें से कौन सी भारतीय क्षेत्र में एक खाड़ी नहीं है? देखिए यहाँ पर आपको बताना है, इसका राइट आंसर क्या होगा। वीडियो परीक्षा में प्रश्न पूछा गया था, इनमें से कौन सी भारतीय क्षेत्र में एक खाड़ी नहीं है? तो यहाँ पर अकाबा की खाड़ी होगा। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा आपका, डी नंबर आपका हो जाएगा। ये लाल सागर का भाग है, याद रखेंगे लाल सागर का भाग है आपका ये। आगे बढ़ते हैं। भारत का सबसे बड़ा एकल द्वीप सुदूर दक्षिण में कौन सा है? देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर देखिए सेवन का जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा। भारत का सबसे बड़ा एकल द्वीप सुदूर दक्षिण में कौन सा है? तो ये आपका है ग्रेट निकोबार द्वीप है। विकल्प नंबर यहाँ पर डी नंबर आपका राइट आंसर आपका हो जाएगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं।
हाँ, ग्रेट निकोबार द्वीप होगा, बिल्कुल सही जवाब है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए बताना है भारत के किस राज्य का सबसे लंबा समुद्री किनारा है। यहाँ पर देखिए जवाब क्या होगा, तो यहाँ पर आपका गुजरात होगा, विकल्प नंबर यहाँ पर डी होगा। भारत के कुल नौ राज्य तटरेखा से लगे हुए हैं, इसमें से पांच आपके गुजरात हैं, उसके बाद आंध्र प्रदेश है, तमिलनाडु है, महाराष्ट्र है और फिर आता है केरल का नाम। आगे हम बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए आपको बताना है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह भारत का एक संघ शासित प्रदेश है। निकोबार में द्वीपों की संख्या कितनी है? देखिए यहाँ पर आपको बताना है कितने द्वीप हैं। तो वैसे अगर हम बात करते हैं अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में बंगाल की खाड़ी में स्थित है और इसमें करीब पाँच सौ बहत्तर छोटे छोटे द्वीप हैं। लेकिन निकोबार में अगर हम बात करते हैं तो निकोबार में कितने हैं? निकोबार में आपके उन्नीस होंगे, है ना। निकोबार में आपके उन्नीस है, दो सौ चार, तीन सौ। देखिए यहाँ पर आंसर में काफ़ी सारे आंसर आ रहे हैं अलग अलग, है ना, काफ़ी सारे आंसर आ रहे हैं। देखिए करीब पाँच सौ बहत्तर तो टोटल हैं। हालांकि अगर हम बात करते हैं निकोबार में तो वहाँ पर आपके उन्नीस हैं, है ना, उन्नीस होगा, नौ नंबर का बी होगा। आगे हम बढ़ते हैं, भारत का कौन सा संघ राज्य क्षेत्र आकार में सबसे बड़ा है? यहाँ पर देखिए बताना है, राइट आंसर क्या होगा, सबसे बड़ा है तो यहाँ पर आपका हो जाएगा, हाँ यहाँ पर देखिए आपको बताना है, यहाँ पर होना चाहिए लद्दाख होना चाहिए, है ना। देखिए अब अब जो प्रश्न आएगा, अब तो लद्दाख भी आपका केंद्र शासित प्रदेश बन चुका है, है ना। लेकिन अगर इस प्रश्न के हिसाब से बात करेंगे तो, तो पांडिचेरी पांडिचेरी था, लेकिन अगर हम वर्तमान में बात करेंगे, वर्तमान में आपका लद्दाख है, याद रखें, या, याद रखिएगा वर्तमान में कौन सा है, लद्दाख है, ठीक है ना, लद्दाख हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस देश के साथ भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं लगती है? यहाँ पर देखिए जवाब देना है, क्वेश्चन नंबर दस का आंसर क्या होगा, ग्यारह नंबर का देखिए देना है, नहीं नहीं पांडिचेरी है, लेकिन वैसे नंबर एक पे आपका लद्दाख हो चुका है, केंद्र शासित प्रदेश अब आपका बन चुका है ना, जम्मू कश्मीर और लद्दाख। यहाँ पर देखिए ग्यारह नंबर में जवाब देना है, निम्नलिखित में से किस देश के साथ भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं लगती है? तो यहाँ पर आपका हो जाएगा श्रीलंका, श्रीलंका के साथ नहीं लगती है, बाकी सभी के साथ लगती है। राइट आंसर आपका डी होगा। भारत ने पृथ्वी के धरातल पर कितना प्रतिशत घेरा हुआ है? यहाँ पर देखिए जवाब देना है कितना प्रतिशत घेरा हुआ है, तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा टू पॉइंट फोर परसेंट, विकल्प नंबर यहाँ पर आपका राइट आंसर आपका हो जाएगा विकल्प नंबर यहाँ पर डी नंबर वाला बिल्कुल सही आंसर आपको। देखिए lekhpal में पूछा गया था, है ना, lekhpal का पूछा हुआ प्रश्न है। देखिए यहाँ पर बताना है भारत का विश्व में क्षेत्रफल के आधार पर कौन सा स्थान है, यहाँ पर देखिए आपको बताना है, तो ये तो सातवें नंबर पे है, पहले नंबर पे आपका रूस है, रसिया है, है ना, और दूस विश्व में दूसरा स्थान क्षेत्रफल के हिसाब आधार पर, है ना, सातवें नंबर पे तो है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
रूस है, कनाडा है, चीन है, अमेरिका है, ब्राजील है, ऑस्ट्रेलिया, तब कहीं भारत आता है। अंडमान और निकोबार तथा लक्षद्वीप समेत भारत की कुल तटीय रेखा की लंबाई लगभग कितनी है? है ना, यहाँ पर देखिए जवाब देना है क्वेश्चन नंबर चौदह का आंसर क्या होगा, तो यहाँ पर आपको हो जाएगा पचहत्तर सौ किलोमीटर। विकल्प नंबर यहाँ पर सी नंबर होगा। चलिए यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। <clears throat> भारत की समुद्री सीमा तटीय किनारे से यहाँ पर देखिए बताना है कितनी दूरी तक समुद्र में फैली हुई है, यहाँ पर देखिए बताना है। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा बारह समुद्री मील, है ना, बारह समुद्री मील फैली हुई है। यहाँ पर आपका आंसर सी नंबर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत की स्थल सीमा की लंबाई कितनी है? देखिए यहाँ पर आपको बताना है भारत की स्थल सीमा की लंबाई कितनी है, तो ये पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर है। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा आपका, राइट आंसर आपका हो जाएगा डी नंबर। भारतीय मानक मेरिडियन पाँच राज्यों के माध्यम से गुजरता है, इनमें से कौन सा राज्य पाँच में से नहीं है? हाँ यहाँ पर देखिए सत्रह नंबर देखिए जवाब हमारे बीच आ चुका है। हाँ कमेंट देखिए सभी लोग करते रहिए, कमेंट देखिए करेंगे उससे तैयारी पता चलता है, कॉन्फिडेंस अपने अंदर आता है कि कितने प्रश्न हमने सही किया है। यहाँ पर आंसर क्या होगा, बिहार होगा, आंध्र प्रदेश नहीं बिहार होगा। भारतीय मानक पाँच राज्यों के माध्यम से जो मेरिडियन है आपका, इनमें से कौन सा राज्य पाँच में से नहीं है? बिहार नहीं है, ठीक है, बिहार होगा। देखिए भारतीय मानक समय आईएसटी की स्थापना एक सितंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को हुई थी, है ना। यहाँ पर आपका आंसर होगा उत्तर प्रदेश है आपका, मध्य प्रदेश भी है, आंध्र प्रदेश भी है, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, ये सब है, ठीक है। यहाँ पर हम लिख दे रहे हैं कौन कौन से हैं। देखो पहले नंबर पे आपका यूपी है, उत्तर प्रदेश हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, एमपी हो गया, ठीक है ना, आंध्र प्रदेश आपका हो गया, ये आंध्र प्रदेश है, आंध्र प्रदेश आपका हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, उड़ीसा हो गया, बिहार नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत की सीमाएँ कितने देशों से लगती हैं? यहाँ पर देखिए जवाब देना बहुत ही सिंपल प्रश्न है, सात देशों से सीमाएँ लगती हैं। त्रिपुरा अपने उत्तर, दक्षिण और पश्चिम में, यहाँ पर देखिए बताना घिरा हुआ है, यहाँ पर आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर बांग्लादेश से घिरा हुआ है। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा? डी नंबर आपका राइट आंसर आपका हो जाएगा। चलिए यहाँ पर देखिए निम्नलिखित स्थानों में से एमरेल्ड द्वीप समूह के नाम से जाना जाता है, किसे जाना जाता है? देखिए यहाँ पर आपको जवाब देना, राइट आंसर क्या होगा? देखिए एमरेल्ड द्वीप समूह या पन्ना, इसी को पन्ना भी कहते हैं, पन्ना द्वीप समूह भी कहते हैं, जाना जाता है। तो ये किसी को जाना जाता है? अंडमान और निकोबार द्वीप समूह को जाना जाता है। विकल्प नंबर यहाँ पर आपका डी नंबर राइट आंसर आपका हो जाएगा। एमरेल्ड द्वीप समूह किसे कहा जाता है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह को। भारत का मानक समय मेरिडियन कौन सा है? तो बहुत आसान है ये, ये आपका है बयासी डिग्री और तीस मिनट ईस्ट देशांतर। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा? ए नंबर होगा, ए नंबर होगा। ये वीडियो परीक्षा में पूछा गया था। आगे हम बढ़ते हैं। कौन सा जलकाय अंडमान द्वीपों को निकोबार द्वीपों से अलग करता है? कौन सा चैनल है? ये प्रश्न देखिए कई बार परीक्षा में पूछा गया है। अंडमान निकोबार द्वीप को अलग करता है, कौन सा है? ये आपका है दस डिग्री चैनल। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा आपका? डी नंबर राइट आंसर आपका हो जाएगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से क्या दस डिग्री चैनल से अलग किए गए हैं? तो देखिए घुमा फिरा के फिर से पूछ लिया गया है। दस डिग्री अभी हमने बताया था, अंडमान निकोबार द्वीप समूह होगा। विकल्प नंबर यहाँ पर भी बी नंबर आपका हो जाएगा। चलिए यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है। नदी द्वीप कौन है? देखिए यहाँ पर आपको बताना नदी द्वीप कौन है, कौन सा नदी द्वीप है? तो यहाँ पर आपका हो जाएगा विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा? माजुली, है ना। माजुली द्वीप कहाँ पर है? ये ये आपका असम में ब्रह्मपुत्र घाटी में स्थित है। यहाँ पर विकल्प आपका क्या होगा? सी नंबर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ चौबीस नंबर का सी बिल्कुल सही है। भारत का सबसे दक्षिणी छोर कौन सा है? तो यहाँ पर आपका सबसे दक्षिणी छोर की अगर हम बात करते हैं तो इंदिरा पॉइंट है। यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? विकल्प नंबर आपका यहाँ पर डी नंबर आपका हो जाएगा। चलिए आगे हम बढ़ते हैं। निम्नलिखित केंद्र शासित क्षेत्रों में सर्वाधिक आकार किसका है? यहाँ पर देखिए जवाब देना है क्वेश्चन नंबर, हाँ राम राम, यहाँ पर देखिए जवाब देते रहिए। छब्बीस नंबर का आंसर क्या होगा? निम्नलिखित केंद्र शासित क्षेत्रों में सर्वाधिक बड़ा आकार किसका है? ये आपका किसका है? देखिए प्रश्नकाल के दौरान पे तो आपका प्रश्न पांडे पांडिचेरी था, लेकिन अब आपका चेंज हो गया है। याद रखिएगा लद्दाख है पहले नंबर पे, लद्दाख है, फिर जम्मू कश्मीर आएगा। अब ये केंद्र शासित प्रदेश बन गए हैं वर्तमान में, ठीक है ना। तो इस प्रश्न को देखा जाए अगर वर्तमान से अगर हम तुलना करेंगे तो ये प्रश्न तो ऑप्शन सारे गलत है, है ना। अब आंसर क्या बनेगा? यहाँ पर आंसर आपका बन जाएगा, क्या बनेगा? लद्दाख बनेगा, है ना, लद्दाख। हाँ बिल्कुल चेंज हो गया है, वही हम भी कह रहे हैं, अब लद्दाख हो गया है। अब दरअसल प्रीवियस ईयर के पेपर में प्रश्न थे, पुराने पेपर थे, तो उसमें दिया था, हम बता तो रहे हैं लद्दाख हो गया है। तो अब इसका वैसे तो अब लद्दाख ही टिक करके आइएगा, है ना, लद्दाख। चलो आगे बढ़ते हैं। बस्तर एक आदिवासी जिला किस राज्य में है? यहाँ पर देखिए जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा? तो बस्तर आपका है ये छत्तीसगढ़ में। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा? बी नंबर आपका हो जाएगा। चलिए एमपी से आपका ये क्या बोलते हैं, छत्तीसगढ़ आपका बना था ना ये एक नवंबर 2000 को। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रायद्वीपीय भारत का दक्षिणी छोर कन्याकुमारी स्थित है, कहाँ पर स्थित है? यहाँ पर देखिए जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा? राजस्व lekhpal में पूछा गया था। प्रायद्वीपीय भारत का दक्षिणी छोर कन्याकुमारी स्थित है, ये आपका है भूमध्य रेखा के उत्तर में। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा? विकल्प नंबर यहाँ पर आपका हो जाएगा बी नंबर, भूमध्य रेखा के उत्तर में। देखिए 28 नंबर के आंसर काफी लोगों के अलग अलग आ रहे हैं, बी और सी, है ना। देखिए प्रायद्वीपीय भारत का दक्षिणी छोर क्या है? कन्याकुमारी भूमध्य रेखा के उत्तर में और कर्क रेखा के दक्षिण में स्थित है।
यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा, बी नंबर होगा। चलिए आगे हम बढ़ते हैं। देखिए lekhpal में पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प है लघुत्तर हिमालय में पर्वत की सबसे लंबी पर्वतमाला है? यहाँ पर देखिए जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर क्या होगा बताइए। हाँ कमेंट देखिए, हम सभी के बराबर देख रहे हैं, नाम नहीं ले रहे वो एक अलग बात है, एक पढ़ सब के रहे। उनतीस नंबर का देखिए जवाब देना, राइट आंसर क्या होगा? और उनतीस नंबर नहीं, तीस नंबर का जवाब आ चुका है, लेकिन उनतीस नंबर का जवाब नहीं दिया गया। उनतीस नंबर का जवाब दीजिए क्या होगा? उनतीस नंबर कह रहे हैं शिवालिक होगा। कॉन्फिडेंस देखिए, शिवालिक होगा। देख लेते हैं शिवालिक किसका आया हुआ है। नहीं नहीं, पीर पंजाल होगा, पीर पंजाल पर्वतमाला, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है, यहाँ पर आपका सी होगा। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प पश्चिमी घाट का सर्वोच्च शिखर है? चलिए यहाँ पर बताइए, तो ये तो आपका है पश्चिमी घाट का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? अनाईमुडी है, विकल्प नंबर यहाँ पर ए नंबर होगा। चलिए यहाँ पर आपको देखिए बताना है, यहाँ पर देखिए आपको बताना है भ्रंशोस्थ पर्वतों में निम्न निम्नतर खंड होते हैं, है ना। यहाँ पर देखिए आपको बताना है भ्रंश, भ्रंश से संबंधित है। जब दो भ्रंशों के बीच का स्तंभ अगर यथावत रहता है और किनारे के स्तंभ नीचे धंस जाते हैं तो ब्लॉक पर्वत का निर्माण आपका बन जाता है। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा? यहाँ पर हास्ट्र होगा, विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा? सी नंबर होगा, है ना। ये लोअर मेंस में पूछा गया था 2021 में, हास्ट्र होगा, विकल्प नंबर यहाँ पर इकतीस का सी होगा, द्रोणिका नहीं होगा, सी नंबर होगा। चलो आगे बढ़ते हैं। प्रायद्वीपीय पहाड़ी मैदान, यानी यहाँ पर आपको बताना है कि एक अनोखी विशेषता काली मिट्टी का क्षेत्र है जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, यहाँ पर देखिए जवाब देना है, तो इसे हम कहते हैं दक्कन ट्रैप कहते हैं, ठीक है। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा आपका, बी नंबर वाला राइट आंसर आपका हो जाएगा। हिमालय या हिमाद्री के सुदूर उत्तरी भाग की औसत ऊंचाई लगभग, देखिए हिमालय या हिमाद्री के सुदूर उत्तरी भाग की औसत ऊंचाई लगभग कितने मीटर है ये आपको बताना है, तो ये आपकी है 6000 मीटर, विकल्प नंबर यहाँ पर बी होगा। चलिए यहाँ पर बी नंबर होगा। चलिए भारतीय प्रायद्वीपी प्रायद्वीप की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, यहाँ पर आपको बताना है। भारतीय प्रायद्वीप की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, ये आपकी है अनाईमुडी है, बिल्कुल राइट आंसर आपका बी नंबर होगा, है ना। इसकी ऊंचाई देखिए केरल राज्य में है ना ये आपका, और इसकी ऊंचाई कितनी है, इसकी ऊंचाई है छब्बीस सौ पंचानवे मीटर है, छब्बीस सौ पंचानवे मीटर की ऊंचाई है इसकी, हाँ बिल्कुल सही है। कौन सा पठार भारत की खनिज दिल के देश के रूप में जाना जाता है, यहाँ पर देखिए जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा, यहाँ पर आपका हो जाएगा छोटा नागपुर पठार दिल के देश के रूप में जाना जाता है, विकल्प नंबर यहाँ पर होगा हार्टलैंड ऑफ इंडिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। इनमें से कौन सा महान हिमालय या हिमाद्री में पर्वत शिखर नहीं है, कौन सा नहीं है ये आपको बताना है। हिमालय या हिमाद्री में पर्वत शिखर नहीं है, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा माउंट नाग टिब्बा, विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा, सी नंबर आपका राइट आंसर आपका हो जाएगा।
छत्तीस नंबर का सी होगा। चलिए आगे हम बढ़ते हैं। इनमें से कौन सा कम हिमालय या हिमालय के महत्वपूर्ण पहाड़ी रिसॉर्ट्स में से एक नहीं है? बाणासुर, चैल, रानीखेत या नैनीताल? देखिए वीडियो परीक्षा में पूछा गया था 2018 के परीक्षा में आपका प्रश्न है, है ना। यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है, तो यहाँ पर आपका बाणासुर वाला होगा, बाणासुर नहीं है, बाकी सब है। विकल्प नंबर यहाँ पर ए नंबर हो जाएगा। हाँ देखिए छत्तीस नंबर का आपका, चलिए सैंतीस नंबर का आपका आंसर क्या होगा? ए नंबर होगा। वह कौन सा सर्वोच्च पर्वत शिखर है जो पूरी तरह से भारत में स्थित है? देखिए आपको बताना है पर्वत शिखर का नाम और पूरी तरह से भारत में भी स्थित होना चाहिए, पूर्ण रूप से होना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए आपका आंसर होगा, क्या होगा बताइए? हाँ कंचनजंगा होगा। अड़तीस नंबर का क्या होगा? कंचनजंगा है आपका। ये कितना है? पचासी और कितना इतना है, है ना, ये आपका है। लेकिन देखो इसका आंसर तो कंचनजंगा होना चाहिए, लेकिन जब ये प्रश्न आया तो आयोग ने कहा भैया इस प्रश्न का आंसर क्या होगा? नंदा देवी होगा, है ना। आयोग ने नंदा देवी माना था, याद रखिएगा, आयोग ने नंदा देवी माना था, जबकि आंसर इसका कंचनजंगा होना चाहिए, नंदा देवी होगा। ठीक है, नंदा देवी होगा मान रहे हैं, है ना, लेकिन यहाँ पर आंसर आयोग तो देखिए आंसर शीट में तो यही दिया गया था, लेकिन वैसे कंचनजंगा आपका होना चाहिए था, क्योंकि अगर हम बात करते हैं के टू की, तो के टू भी इससे कम ही है आपका, के टू तो इससे ज़्यादा है, लेकिन वो आपका नेपाल और सिक्किम में आपका लग जाता है ये। चलो देख लीजिएगा, नंदा देवी होगा। चलो नंदा देवी भी आयोग ने आंसर दिया था, इसको कंफर्म कर लीजिएगा और अच्छे से। अब देखिए कुछ लोग आंसर कंचनजंगा आ रहा है, नंदा देवी आ रहा है, हालांकि हमने दोनों आंसर बता दिए हैं, है ना। कंचनजंगा होना चाहिए था, बट आयोग ने नंदा देवी दिया था, है ना, आयोग ने नंदा देवी इसका आंसर दिया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। पश्चिमी घाट बताइए, पश्चिमी घाट है तो यहाँ पर आपका क्या होगा? पठारों का ढलान होगा। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा? सी नंबर आपका हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। काराकोरम पर्वत श्रृंखला में सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? अगर हम काराकोरम की बात करते हैं तो सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? यहाँ पर आपका, यहाँ पर आपका केटू है, माउंट केटू हो जाएगा। विकल्प नंबर यहाँ पर आपका राइट आंसर आपका हो जाएगा। इसकी ऊंचाई अगर हम बात करते हैं, इसकी ऊंचाई कितनी है? 8611 मीटर है, याद रखिएगा, इसकी ऊंचाई आपकी 8611 मीटर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। पश्चिमी घाट का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? देखिए यहाँ पर जवाब देना है, 41 का आंसर क्या होगा? पश्चिमी घाट का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा अनाईमुडी होगा। विकल्प नंबर यहाँ पर ए नंबर आपका हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं।
यहाँ पर देखिए बताना है, पोनमुडी दक्षिण भारत का एक छोटा सा हिल स्टेशन है, ये किस शहर के पास स्थित है? तो ये कहाँ पर है आपको बताना है, तो ये आपका है तिरुवनंतपुरम में है। तिरुवनंतपुरम कहाँ पर है? केरल में है, तो केरल की कैपिटल होती है। यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर। निम्नलिखित में से कौन सी घाटी हिमालय पर्वत श्रृंखला में स्थित नहीं है? है ना, यहाँ पर देखिए जवाब देना है। तो कौन सी घाटी हिमालय पर्वत श्रृंखला में स्थित नहीं है? अगर हम बात करते हैं यहाँ पर करेवास, भागीरथी, काठमांडू, ये तो आपकी हैं, लेकिन जो अराकू लिखा है ना, ये आपका हिमालय पर्वत श्रृंखला में स्थित नहीं है। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? विकल्प नंबर यहाँ पर आपका हो जाएगा, ठीक है ना, यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा। देखिए अराकू जो घाटी है आपकी, ये आंध्र प्रदेश के दक्षिण भारतीय राज्य में विशाखापट्टनम जिले में एक मतलब एक प्रसिद्ध हिल स्टेशन है, है ना, जो कि पूर्वी घाट पर्वत में स्थित घाटी है आपकी। तो आंसर यहाँ पर डी नंबर आपका होगा। आगे बढ़ते हैं, मेघालय पठार की, मेघालय पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? देखिए यहाँ पर आपको बताना है मेघालय पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो यहाँ पर आपका हो जाएगा शिलांग चोटी। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा? डी नंबर आपका आंसर हो जाएगा, डी नंबर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। भौगोलिक इतिहास के अनुसार भारत का प्राचीनतम पर्वत है, यहाँ पर देखिए जवाब देना है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? यहाँ पर आपका हो जाएगा अरावली होगा। कई बार पेपर में पूछा गया है भारत का प्राचीनतम पर्वत कौन सा है? अरावली है। दो तीन बार पढ़ेंगे अच्छे से याद आपका हो जाएगा। केरल में स्थित सर्वोच्च पर्वत चोटी का नाम बताइए। केरल में स्थित कौन सी है? तो केरल में स्थित कई बार करा चुके हैं, अभी दो से तीन बार तो रिपीट करा चुके हैं, अनाईमुडी चोटी है, है ना। यहाँ पर राइट आंसर आपका होगा दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी आपकी है और केरल की भी सबसे ऊंची चोटी आपकी है, याद रखेंगे। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा? राइट आंसर आपका सी नंबर वाला हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से किस भारतीय पर्वतीय चोटी की ऊंचाई सबसे कम है? अगर हम बात करते हैं सबसे कम ऊंचाई की, तो आंसर आपको देना है क्या होगा? तो यहाँ पर देखिए आपका आंसर क्या होगा। देखिए यहाँ पर मुकुट जो पर्वत है ना आपका उत्तराखंड में है, है ना, सबसे कम यही होगा, विकल्प नंबर डी। हाँ बिल्कुल सही है, डी नंबर होगा। चलिए good evening, good evening, good evening. चलिए यहाँ पर देखिए जो लोग बाद में जुड़ रहे हैं वीडियो को देखिए लाइक शेयर भी कर दीजिएगा, है ना। देखिए ग्यारह वाचिंग है लेकिन लाइव बहुत कम आए हैं, तो लाइक लाइक वगैरह कर दीजिएगा। दुनिया के सबसे बड़े क्षार रेगिस्तान में से एक भारत में कहाँ स्थित है, है ना। यहाँ पर देखिए जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा फोर्टी एट का, तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा कच्छ यानी गुजरात। कच्छ गुजरात वाला होगा। दुनिया का सबसे बड़े क्षार रेगिस्तान में से एक भारत में कहाँ पर स्थित है? कच्छ में, गुजरात में। ये आगे बढ़ते हैं। कंचनजंगा विश्व में तीसरा सबसे बड़ा पर्वत, यहाँ पर देखिए आपको बताना रिक्त स्थान के बीच सीमा पर स्थित है, तो ये आपका हो जाएगा भारत और नेपाल, है ना। भारत और नेपाल ही तो होगा, भारत और नेपाल के बीच सीमा पर आपका स्थित है कंचनजंगा। इसकी ऊंचाई कितनी है? आठ हजार पाँच सौ अट्ठानवे मीटर है। ऊंचाई भी याद रखिएगा, आठ हजार पाँच सौ अट्ठानवे मीटर है आपकी। हाँ बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं।
चलिए यहाँ पर बताइए, निम्न में से किस पर्वतीय स्थान की ऊंचाई समुद्र तल में सबसे अधिक है? यहाँ पर देखिए जवाब देना है, है ना। यहाँ पर देखिए आपको बताना है, वीडियो परीक्षा में पूछा गया था ये भी प्रश्न आपका। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा किस पर्वतीय स्थान की ऊंचाई समुद्र तल से सबसे अधिक है? ऊटी होगा, है ना। ऊटी क्या होगा? राइट आंसर आपका होगा ऊटी, विकल्प नंबर बी होगा। पचास नंबर का आंसर दो प्रकार से आ रहे हैं, ए और सबसे अधिक पूछा गया है ना ऊटी। दार्जिलिंग की देखिए, दार्जिलिंग की जो ऊंचाई है इसकी आपकी है दो हज़ार बयालीस है और ऊटी की आपकी है बाईस सौ चालीस है। आप समझ लो कौन सा ज़्यादा है। चलो आगे बढ़ते हैं। उत्तरी अंडमान का उच्चतम बिंदु 732 मीटर पर स्थित, यहाँ पर देखिए आपको बताना है चोटी है कौन सी है, है ना। यहाँ पर देखिए जवाब देना है, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा सैडल, है ना, सैडल है, याद रखेंगे। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर क्या होगा? सी नंबर होगा। तो ये जो प्रश्न है ये हमको लग रहा है थोड़ा बड़ा है, लेकिन अच्छा प्रश्न कह सकते हैं। UPsssc PT 2021 में पूछा गया था, ये पीटी परीक्षा में पूछा गया था। आपको बताना है दिए गए दर्रे हैं उनके स्थानों का सही जोड़ा इनमें से कौन सा नहीं है, वो आपको बताना है। अगर हम बात करते हैं जोजिला और बुर्जिल दर्रा की, तो जम्मू कश्मीर में है, है ना, ये तो जम्मू कश्मीर में है। कौन सा सही नहीं ये आपसे पूछा गया है। और यहाँ पर अगर हम बारह लाचा शिपकिला की बात करते हैं हिमाचल प्रदेश में है, तो यहाँ पर आंसर क्या होगा? यहाँ पर हाँ बी नंबर होगा, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। यहाँ पर बी नंबर होगा, टू और थ्री होगा। आगे बढ़ते हैं, इनमें से कौन सा राज्य पालघाट दर्रे से आपस में जुड़े हुए हैं? देखिए यहाँ पर जवाब देते रहिए, फिफ्टी थ्री का आंसर क्या होगा? और यहाँ पर देखिए जवाब हमारे बीच आ चुका है, यहाँ पर आंसर क्या होगा? फिफ्टी थ्री का बी नंबर होगा, केरल और तमिलनाडु, बिल्कुल सही जवाब है, है ना। हिमाचल प्रदेश में, हाँ बारह लिच्चा शिपकिला हिमाचल प्रदेश में था। चलो यहाँ पर देखो, यहाँ पर आपका केरल तमिलनाडु तो है, बी नंबर होगा। चलो आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा पर्वतीय दर्रा उत्तराखंड में स्थित नहीं है? यहाँ पर देखिए जवाब देना है, उत्तराखंड में नहीं है। तो आपका देखिए लिपू लेक तो है और नीति दर्रा भी है, मुलिंगला भी है, लेकिन सिपिकला थोड़ा है, है ना। चौवन नंबर का बी होना चाहिए, ये तो हिमाचल प्रदेश में है, है ना, हिमाचल प्रदेश में है। जोजिला पास किसे जोड़ता है? यहाँ पर देखिए बताना है, ये लेह और श्रीनगर को जोड़ता है, डी नंबर आपका होगा। पचपन नंबर का डी होगा, देख लेते हैं पचपन का डी है ना, चलिए पचपन का डी आएगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए आपको बताना रिक्त स्थान है दर्रा तिब्बत के साथ सिक्किम राज्य को जोड़ने वाली भारत चीन सीमा पर है। बताइए कौन सा दर्रा है? आप दर्रा संबंधित काफी सारे प्रश्न हमने आपके करा रहे हैं। और यहाँ पर देखिए आपका होगा नाथुला, कौन सा दर्रा होगा? नाथुला होगा। छप्पन का नाथुला दर्रा तिब्बत के साथ सिक्किम राज्य को जोड़ने वाली भारत चीन सीमा पर आपका स्थित है।
बनिहाल दर्रा सभी को पता है, जम्मू जम्मू से श्रीनगर जाने का मार्ग है, है ना। जवाहर सुरंग इसी में स्थित है आपका। चलिए अगला प्रश्न बताइए, फिफ्टी सेवन का आंसर क्या होगा? शिपकिला दर्रा हिमालय की किस घाटी में स्थित है? यहाँ पर देखिए जवाब देना है। अगर हम शिपकिला की बात करते हैं तो ये आपका है कौन सी घाटी पे है? कई बार पेपर में पूछा गया, सतलज घाटी पे स्थित है। ये कहाँ पर है? ये देखिए, ये शिपकिला दर्रा हिमालय का एक प्रमुख दर्रा तो है ही, और ये शिमला से तिब्बत को जोड़ता भी है, है ना। ये सतलज घाटी में स्थित है। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा आपका? डी नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, रोहतांग दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? है ना, वीडियो परीक्षा में पूछा गया था ये प्रश्न है आपका। फिफ्टी एट का आंसर क्या होगा? हाँ देखिए, पीटी में भी आए थे, सभी में एग्जाम में आते रहते हैं। हम तो पूरा आपको प्रीवियस ईयर करवा रहे हैं, यूपी ट्रिपल एस सी के जितने भी एग्जाम में प्रश्न आए हुए हैं वही हम आपको कलेक्शन आपको पूरा UP triple S C based करवा रहे हैं, ताकि गलती से भी अगर कोई प्रश्न इधर उधर से उठाएगा तो आपका गलत नहीं होगा। रोहतांग दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? यहाँ पर देखिए जवाब देना, जवाब हमारे बीच आ चुका है, कह रहे हैं हिमाचल प्रदेश होगा। कॉन्फिडेंस देखिए कितना गजब का है, और ऐसे ही होना चाहिए परीक्षा में, वहाँ दूसरा मत लगाइएगा, जो यहाँ है वही एग्जाम में भी होना चाहिए। एग्जाम में प्रेशर होता है ना, वहाँ पर गलतियाँ मत करिएगा, क्योंकि पेपर ऑफलाइन होगा, गोला वोला आराम से भरिएगा। चिल्का झील ओडिशा राज्य में स्थित भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील, यहाँ पर देखिए बताना कि दक्षिणी ओर स्थित है। यहाँ पर आंसर क्या होगा? तो ये है आपका महानदी डेल्टा, है ना, महानदी डेल्टा होगा, विकल्प नंबर यहाँ पर डी होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए जवाब देना, निम्नलिखित में से कौन सी झील मणिपुर में स्थित है? देखिए साठ नंबर जवाब हमारे बीच आ चुका है, लोकटक होगा, बिल्कुल सही है, लोकटक होगा। लोकटक झील भारत में ताजे पानी की एक बड़ी झील है और ये झील मणिपुर की राजधानी इम्फाल के पास है। यहाँ पर देखिए इकसठ नंबर आपसे पूछा गया है, चिल्का झील कहाँ पर स्थित है? देखिए यहाँ पर जवाब देना है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन का राइट आंसर क्या होगा? और देखिए जवाब हमारे बीच आ चुका है और देखिए बिल्कुल सही जवाब दिया गया है यहाँ पर उड़ीसा, है ना, उड़ीसा बिल्कुल सही है। विकल्प नंबर आपका सी होगा। आगे बढ़ते हैं। हाँ बिल्कुल सही। यहाँ पर देखिए जवाब देना है, यहाँ पर झील भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है, ये भारत की सबसे बड़ी झील भी है। देखिए यहाँ पर जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा? <clears throat> देखिए यहाँ पर आपको बताना है भारत की सबसे बड़ी है और विश्व के दूसरे नंबर की है। और यहाँ पर भी देखिए आंसर बिल्कुल सही दिया गया है, यहाँ पर आपका होगा चिल्का झील होगा, बिल्कुल राइट आंसर दिया गया है। चलिए यहाँ पर देखिए जवाब देना है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री का आंसर क्या होगा? मूक घाटी यानी जिसे आप साइलेंट वैली कहते हैं, कहाँ पर स्थित है? यहाँ पर देखिए जवाब देना है, हाँ बिल्कुल जय हिंद। यहाँ पर देखिए जवाब देना है क्वेश्चन नंबर <clears throat> सिक्सटी थ्री का आंसर क्या होगा? मूक घाटी यानी साइलेंट वैली कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका है केरल में, केरल राज्य में स्थित है। विकल्प नंबर यहाँ पर ए होगा। हाँ बिल्कुल सही जवाब दिया गया। आगे बढ़ते हैं।
देखिए यहाँ पर जवाब देना है, थोसेघर वाटरफॉल किस राज्य में स्थित है? यहाँ पर देखिए जवाब देना है, ग्राम विकास अधिकारी वीडियो परीक्षा में पूछा गया था। तो आपको बताना थोसेघर जलप्रपात जो आपका है कहाँ पर है? महाराष्ट्र में, कहाँ पे? महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। विकल्प विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा? ए नंबर होगा। हाँ बिल्कुल सही जवाब दिया गया। आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर आपको, यहाँ पर क्या है, सुमेलित करना है, मिलान करना है, ठीक है ना। चलिए मिलान करिए, यहाँ पर बताइए इसका आंसर क्या होगा। चलिए क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा। चलिए यहाँ पर बताइए, पुलिकट झील, चिल्का झील, वुलर झील, सांभर झील, ये आपके नाम दिए गए हैं, आपको मैचिंग कराना है कहाँ पे कौन है, है ना। यहाँ पर देखिए बताना है। हाँ यहाँ पर देखिए पैंसठ नंबर का बताया जा रहा बी। देखिए जो पुलिकट झील है ना आपका, ये आंध्र प्रदेश में है, ठीक है ना, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु राज्य की सीमा पर स्थित है। तो जो पुलिकट झील है तो यहाँ पर देखिए कौन सा, यहाँ पर आपका हो जाएगा तमिलनाडु, है ना, तमिलनाडु हो जाएगा आपका ये, ठीक है। और यहाँ पर अगर चिल्का झील की बात करते हैं, सभी को पता है उड़ीसा में है। अगर बुलर झील की बात करते हैं, ये आपका कश्मीर में है। और सांभर झील कहाँ पर है? राजस्थान में। यहाँ पर आंसर होगा थ्री वन फोर टू, विकल्प नंबर ए होगा। हाँ विकल्प नंबर आपका ए नंबर होगा, ए नंबर बिल्कुल सही जवाब है यहाँ पर, है ना, थ्री वन फोर टू बिल्कुल सही है आंसर। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए जवाब देना, गोदावरी नदी महाराष्ट्र के किस जिले से निकलती है? यहाँ पर देखिए जवाब देना है, यूपी ट्रिपल एस सी जे के एग्जाम में पूछा गया था, 2021 में एग्जाम हुआ था। देखिए यहाँ पर 2016 का पेपर 2021 में करवाएं, समझिए कितना लेट है। बताइए इसका आंसर क्या होगा? यहाँ पर आंसर आपका होगा नासिक होगा, बिल्कुल सही है, बी नंबर होगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए जवाब देना, निम्नलिखित में से कौन सी हिमालयी नदी तंत्र की नदियां हैं, है ना। यहाँ पर देखिए बताना है, हिमालयी नदी तंत्र की नदियां हैं, आपको बताना है। यहाँ पर आंसर क्या होगा? कावेरी, गंगा, ब्रह्मपुत्र, गोदावरी, ये आपके विकल्प दिए गए हैं। तो यहाँ पर आपका क्या होगा बताइए। यहाँ पर आपका हो जाएगा, देखिए यहाँ पर गंगा भी है आपका, और कौन सा है ये ब्रह्मपुत्र भी है, है ना। यहाँ पर बी होगा, बिल्कुल सही है, सेकंड और थर्ड के साथ जाएगा आपका आंसर। निम्नलिखित में से किस नदी के बेसिन का कुल पुनः पूर्ति प्रयोग सर्वाधिक है? यहाँ पर देखिए बताना है इसका आंसर क्या होगा। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा कृष्णा, कृष्णा नदी होगा। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा आपका, राइट आंसर बी नंबर आपका हो जाएगा। देखिए जो कह रहे हैं आरपी सिंह कहाँ पर है, जो नेहा सिंह है वही आरपी है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी नदी खम खंभात की खाड़ी में नहीं मिलती है? यहाँ पर देखिए जवाब देना इसका आंसर क्या होगा। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा, बताइए इसका आंसर क्या होगा। देखिए उनहत्तर नंबर का देखिए जवाब देना है, हाँ बी नंबर होगा, नहीं नहीं कोयना होगा, यहाँ पर कोयना होगा, सी नंबर होगा, बिल्कुल सही है, बिल्कुल राइट आंसर दिया गया है, सिक्सटी नाइन का सी होगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प भारतीय प्रायद्वीप में पश्चिम की ओर बहने वाली दूसरी सबसे बड़ी नदी है? यहाँ पर देखिए आपको बताना इसका आंसर क्या होगा। तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा तापी, ताप्ती, है ना, तापी लिखा हुआ है लेकिन ताप्ती, देखिए ताप्ती नदी को ही तापी नदी कहा जाता है, बस आपको बस इतना याद रखना, तापी या ताप्ती एक ही है। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा, विकल्प नंबर आपका बी नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी नदी उत्तर पिनाकिनी के नाम से भी जानी जाती है? यहाँ पर देखिए आपको बताना है उत्तर पिनाकिनी के नाम से भी जानी जाती है। राइट आंसर क्या होगा? यहाँ पर आपका आंसर बताइए क्या होगा? तो यहाँ पर आपका हो जाएगा पेन्नार नदी। याद रखेंगे विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा? डी नंबर आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए बताना निम्नलिखित में से कौन सी नदी यमुना से नहीं निकलती है? यमुना से नहीं निकलती है। देखिए यहाँ पर जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर आपका हो जाएगा सोन नदी, है ना। सोन नदी जो है यमुना से नहीं निकलती है, यमुना नदी यमुनोत्री हिम हिमनद से निकलती है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? सोन। बाकी आपकी जो है आंसर आपके दिया गया है। हम्म हम्म बिल्कुल। जबकि सोन क्या अमरकंटक से निकलती है और पटना के समीप गंगा में मिल जाती है, बी नंबर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए बताना नर्मदा के अतिरिक्त कौन सी दूसरी नदी अमरकंटक से निकलती है, है ना। अमरकंटक से निकलती है। देखिए यहाँ पर जवाब देना, चकबंदी lekhpal में पूछा गया था आपके प्रश्न, है ना। चकबंदी lekhpal में आपका पूछा गया था, यहाँ पर देखिए जवाब देना, इसका आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर भी आपका सोनी होगा, है ना। सोन यानी स्वर्ण नदी भी इसे, इसी कहते हैं, सोन को ही हम स्वर्ण नदी के नाम से भी जानते हैं। यहाँ पर देखिए बताना इनमें से कौन सा युग में सुमेलित नहीं है, है ना, कौन सुमेलित नहीं है। तो अगर हम कावेरी नदी की बात करते हैं, मैसूर का पठार, ये तो आपका सुमेलित है, है ना। और ताप्ती नदी बैतूल का पठार, ये भी सुमेलित है। जो सोन नदी है ना, ये वाला नहीं होगा, ठीक है ना। विकल्प नंबर यहाँ पर देखिए, सोन नदी का अमरकंटक पहाड़ी से होता है, है ना। अब पेंड्रा का जो पठार है छत्तीसगढ़ के उत्तर पश्चिम में स्थित है, तो यहाँ पर आपका विकल्प क्या होगा? यहाँ पर सी नंबर वाला होगा, हाँ सी नंबर वाला होगा। सेवेंटी फोर का बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। और यहाँ पर देखिए बताना है, यहाँ पर देखिए जवाब देना है, काविनी, हेमवती और अमरावती कौन सी नदी की सहायक नदियां हैं? यहाँ पर देखिए जवाब देना है। देखिए काबिनी, हेम हेमवती और अमरावती कौन सी नदी की सहायक नदियां? यहाँ पर देखिए जवाब देना है। यहाँ पर आंसर क्या होगा? कावेरी नदी होगा। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा? सी नंबर आपका हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए राजस्व lekhpal में पूछा गया था, वह नदी कौन सी है जिसका उद्गम भारत में नहीं है? बताइए यहाँ पर कौन सी नदी है? तो यहाँ पर आपका हो जाएगा सतलज नदी। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा? सी नंबर होगा। बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। सबसे छोटी नदी कौन सी है? सबसे छोटी नदी कौन सी है? यहाँ पर देखिए बताना है आंसर क्या होगा। और यहाँ पर आपका बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। देखिए सेवेंटी सेवन का यहाँ पर बताया जा रहा है सोन नदी होगा, है ना। देखिए यहाँ पर कंफर्म करिए, है ना। देखिए यहाँ पर सबसे छोटी पूछा गया है, हाँ डी नंबर होगा, बिल्कुल सही है, सोन नदी होगा, बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं, है ना। इसकी लंबाई जो है आपकी सात सौ चौरासी मीटर है। भारत में सबसे लंबी नदी कौन सी है? सबसे सिंपल प्रश्न है, आसान प्रश्न कह सकते हैं, गंगा। भारत का रूर किस नदी बेसिन को कहा जाता है? यहाँ पर देखिए जवाब देना है, इसका राइट आंसर क्या होगा? तो ये कहा जाता है, है ना, भारत का रूर किस नदी बेसिन कहा जाता है? तो ये कहा जाता है दामोदर नदी को। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा? ए नंबर आपका राइट आंसर आपका हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी नदी थार रेगिस्तान से होकर बहती है? थार रेगिस्तान से होकर बहती है। यहाँ पर देखिए जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर आपका हो जाएगा लूनी नदी। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा? सी होगा। हाँ बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। देखिए तैयारी इसी तरीके से चलती है, आंसर देख रहे हैं सभी के सही आ रहे हैं, और सही आंसर आने का मतलब होता है कि तैयारी आपकी काफ़ी अच्छी खासी है। उत्तर प्रदेश का त्रिवेणी संगम निम्नलिखित नदियों में से किसके संगम का स्थान है, है ना? तो ये तो सभी को पता होगा, गंगा यमुना सरस्वती, है ना। यहाँ पर विकल्प नंबर बी हो जाएगा। वीडियो परीक्षा में पूछा गया था, ये भी देखिए वीडियो परीक्षा में पूछा गया था। इस नदी की एक लंबाई है उनतीस सौ किलोमीटर है। यह तिब्बत में शुरू होती है, जहां इसे त्यास त्यासंगपो कहा जाता है और दिहांग नाम के तहत भारतीय क्षेत्र यानी अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करती है। इसकी महत्वपूर्ण सहायक उपनदी सुबनसिरी, कामेंग, धनसिरी, मानस, तीस्ता नदी का आपको नाम बताना है क्या है। देखिए बहुत कुछ लिखा हुआ है, और जो वीडियो परीक्षा में जो प्रश्न आपके बने थे बहुत बड़े बड़े लैंग्वेज में आए थे, आपके रीजनिंग भी काफ़ी टफ I थी। और जिनका अगर वीडियो अगर इस बार री एग्जाम में अगर होगा तो बढ़िया से तैयारी कर लीजिए, क्योंकि इसका एग्जाम जो है बहुत ही जल्द होने वाला है। निम्नलिखित में से किस नदी का समागम अरब सागर में है? यहाँ पर देखिए जवाब देना है, तो यहाँ पर आपको हो जाएगा नर्मदा नदी, है ना। विकल्प नंबर यहाँ पर ए होगा। हाँ बिल्कुल, यहाँ पर सारे टॉपर जितने भी हैं देखिए सब पढ़ने वाले हैं ना, सभी सभी लोग यहाँ पर, जितनी संख्या कम रहती है, लेकिन संख्या भले ही कम है लेकिन सब टॉपर लोगों की है। चलिए वीडियो एग्जाम, हाँ वीडियो एग्जाम को देखिए अभी हम तैयारी कराने वाले हैं। हालांकि अभी हम आपके क्लास एक चैनल पे देंगे, अभी हम आपको बता देंगे कौन चैनल है, लेकिन उसमें क्लास हम आपको देंगे वीडियो के भी। चलिए इनमें से कौन सी नदी भारत में पश्चिम दिशा में बहती नदी नहीं है? यहाँ पर देखिए 84 का देखिए जवाब देना, यहाँ पर आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर आपका हो जाएगा कृष्णा नदी होगा। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा? इसकी लंबाई देखिए, कृष्णा नदी जो है ना पश्चिमी घाट के महाबलेश्वर पर्वत से निकलती है। इसकी लंबाई याद रखेंगे चौदह सौ एक किलोमीटर है। कितनी है? चौदह सौ एक किलोमीटर है। चलिए, और ये दक्षिण पूर्व में बहती हुई बंगाल की खाड़ी में जा गिरती है। भारत की तीन महत्वपूर्ण नदियों का स्रोत हिमालय स्थित मानसरोवर झील के निकट है, बताइए ये कौन सी नदियां हैं? यहाँ पर देखिए 85 का जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर आपका हो जाएगा ब्रह्मपुत्र है, सतलज है और कौन सी है? सिंधु है। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा? बी नंबर होगा। बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। आगे बढ़ते हैं। दक्षिण भारत की नदियां प्रमुख रूप से निम्न में से कौन सा अपवाह तंत्र रखती हैं? यहाँ पर देखिए बताना आंसर क्या होगा, और यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा वृक्ष नुमा। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा? सी नंबर आपका राइट आंसर आपका हो जाएगा। हाँ बिल्कुल सही है। आगे हम बढ़ते हैं। नदी के प्रवाह को मापने के लिए निम्न में से किसका उपयोग होता है? यहाँ पर देखिए जवाब देना है। नदी के प्रवाह को मापने के लिए किसका उपयोग होता है? याद रखिएगा क्यूसेक होता है। यहाँ पर आंसर क्या होगा? विकल्प नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्यूसेक मीटर से प्रयोग किया जाता है। क्यूसेक मीटर नदी का जो फ्लो होता है उसको मापने के लिए। गोदावरी नदी महाराष्ट्र के, यहाँ पर देखिए बताना है पश्चिमी घाट की ढलानों से निकलती है, है ना। यहाँ पर देखिए जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर देखिए 88 का जवाब देना है।
देखिए कमेंट करते रहिए, जो लोग बाद में आ रहे हैं वीडियो को लाइक शेयर भी करते रहिए, है ना। यहाँ पर देखिए आपका हो जाएगा नासिक होगा, विकल्प नंबर यहाँ पर डी होगा। सागर बांध किस नदी पर बना हुआ है? यहाँ पर देखिए जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर आपका देखिए ये प्रश्न कई बार पूछा गया है, देखो पीटी में भी पूछा गया था, अभी हाल ही में पूछा गया था 2021 में, अब पूछा गया था पीटी, देखो साफ साफ लिखा हुआ है, तो यहाँ पर कृष्णा होगा। अब पीटी क्वालिफाइड है सभी लोग, तो ये पेपर तो आप लोग सही करके आए ही होंगे। वो के निम्नलिखित में से किस राज्य में है? यह उस राज्य का दूसरा सबसे बड़ा बांध है। यहाँ पर देखिए जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा? तो ये आपका हो जाएगा गुजरात हो जाएगा। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा? राइट आंसर आपका हो जाएगा। ये ताप्ती नदी पर है, याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, सूरत जिले में आपका पड़ता है ये। तमिलनाडु में किस जिले में कलन कल नई कल नई के नाम से जाना जाने वाला ग्रैंड एनिकट बांध, जो कि सबसे पुराने बांधों में से एक है, कहाँ पर स्थित है? यहाँ पर देखिए जवाब देना है। 91 का देखिए आंसर क्या होगा, और यहाँ पर देखिए कमेंट करते रहिए, यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा तिरु, यहाँ पर विकल्प नंबर क्या होगा? बी नंबर होगा, तिरुचिरापल्ली, ठीक है ना। विकल्प नंबर यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा। ये तमिलनाडु में इसके नाम से ही आपको पता चल रहा होगा, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। भाखड़ा बांध किस नदी पर बना हुआ है? यहाँ पर देखिए बताना है इसका राइट आंसर क्या होगा। तो भाखड़ा जो बांध है आपका हिमाचल प्रदेश के, यहाँ पर आपका एक बिलासपुर वहाँ जिला पड़ता है ना, वहीं पर सतलज नदी पर बनाया गया है। तो विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा आपका? सी नंबर राइट आंसर आपका हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए बताना है भारत में सबसे लंबा बांध कौन सा है, है ना। यहाँ पर देखिए बताना है सबसे लंबा बांध कौन सा है, तो ये आपका है हीराकुंड है, है ना, हीराकुंड बांध है आपका। चलिए यह महानदी पर इसका निर्माण है उड़ीसा में। आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर बताना है यहाँ पर कुड़न कुलम परियोजना किस राज्य में स्थित है? यहाँ पर देखिए जवाब देना है, यहाँ पर आंसर क्या होगा? तो ये आपका है तमिलनाडु में है, ठीक है, विकल्प नंबर यहाँ पर बी होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए बताना श्री सैलम बांध किस नदी पर बनाया गया है, है ना, श्री सैलम बांध किस नदी पर बनाया गया है, यहाँ पर देखिए बताना इसका आंसर क्या होगा। तो ये आंध्र प्रदेश में तो है, चलो ठीक है, लेकिन यहाँ पर आपका आंसर होगा कृष्णा नदी। विकल्प नंबर यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए बताना है पैठन जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है। 96 के देखिए जवाब देना है, इसका आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर आपका हो जाएगा महाराष्ट्र, विकल्प नंबर यहाँ पर डी होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हमसे पूछा गया है चमेरा बांध किस नदी पर बनाया गया है। अगर हम चमेरा बांध की बात करते हैं और यहाँ पर देखिए 97 का आंसर क्या होगा। चलिए यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा, विकल्प नंबर यहाँ पर आपका बी होगा, ठीक है ना, रावी नदी पर है, हिमाचल प्रदेश में स्थित है चमेरा बांध, ठीक है ना। और किस नदी पर बनाया गया, रावी नदी पर। भारत के किस राज्य में सबसे ज्यादा बांध है? अगर हम बांधों की संख्या की अगर बात करते हैं तो 1800 से ज्यादा, याद रखेंगे 1800 से ज्यादा बांध हैं आपके महाराष्ट्र में। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा, डी नंबर होगा। भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है, है ना। देखिए सबसे ऊंचा आपको बताना है। देखिए लंबा तो आपका है हीराकुंड, ऊंचा पूछा गया है, है ना, ऊंचा बताइए ऊंचा कौन सा होगा।
और यहाँ पर देखिए बी नंबर कह रहे हैं, बिल्कुल सही है, टिहरी बाँध है, बिल्कुल सही है है ना, टिहरी बाँध होगा। हाँ दो सौ इकसठ मीटर है इसकी लंबाई। यहाँ पर बताइए गं, गंडक सिंचाई परियोजना किन प्रदेशों का एक संयुक्त प्रयास है है ना। यहाँ पर देखिए चकबंदी lekhpal में पूछा गया था, तो ये आपका उत्तर प्रदेश में भी है और बिहार में भी है, है ना। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा, बी नंबर होगा। भारत में कुल सिंचाई का 45 परसेंट और घरेलू पानी का भूजल रिजर्व से आता है, कितने परसेंट आता है? देखिए कुल सिंचाई का तो 45 परसेंट है ही, और घरेलू पानी का बताइए कितना परसेंट भूजल रिजर्व से आता है? यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा 80 परसेंट, है ना, 80 परसेंट बिल्कुल सही है। यूपी बिहार बिल्कुल सही है। यहाँ पर देखिए आपको बताना है सलाल पन बिजली परियोजना किस नदी पर स्थित है, है ना। यहाँ पर देखिए जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा? सलाल पन बिजली परियोजना किस नदी पर स्थित है? यहाँ पर देखिए जवाब आपका क्या होगा, यहाँ पर आपका हो जाएगा चिनाब नदी पर स्थित है, चिनाब नदी पर स्थित है, याद रखेंगे। हाँ बिल्कुल। देखिए झेलम नदी पर आपका है तुलबुल परियोजना है, ठीक है ना, तुलबुल परियोजना है। रावी नदी पर है रंजीत सागर बाँध है। अगर हम ब्यास नदी पे बात करते हैं तो ब्यास परियोजना है। चलो ये पीटी में पूछा गया था फर्स्ट शिफ्ट में। भारत के उत्तरी उत्तर पश्चिमी भाग में निम्न में से किस एक के कारण शीतकाल के दौरान वर्षा होती है? यहाँ पर देखिए बताना आंसर क्या होगा 103 का। हाँ बिल्कुल सही जवाब था 103 का आपका आंसर क्या होगा, विकल्प नंबर यहाँ पर होगा पश्चिमी विक्षोभ होगा, विकल्प नंबर यहाँ पर बी होगा, बी नंबर होगा, है ना। यहाँ पर तीन नंबर का ए होगा, ए नंबर आ रहे हैं बहुत सारे लोगों के, बी भी आ रहे हैं, है ना। बी वाले जिनका बी है ना बिल्कुल करेक्ट आंसर है, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। भारत में ग्रीष्मकालीन मानसून के प्रवाह की सामान्य दिशा निम्नलिखित में से कौन है, है ना। यहाँ पर देखिए बताना है राइट आंसर क्या होगा। भारत में ग्रीष्मकालीन, ग्रीष्मकालीन मानसून, है ना, यहाँ पर आंसर क्या होगा, तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर डी, दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व, है ना। जी सर बी होगा। हाँ चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए यहाँ पर आंसर नंबर आ गया डी नंबर, हाँ बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही दिया गया है। देखिए हम आपको इतना प्रैक्टिस करा देंगे डेली, है ना। अभी तो प्रीवियस ईयर इसका लिए है, किसी और का सेट उठाएँगे, आप पढ़ते पढ़ते आपको हर क्वेश्चन बिल्कुल जीएस के रट जाएँगे। यहाँ पर देखिए बताना पश्चिमी विक्षोभ जिस कारण उत्तर पश्चिम भारत में बारिश होती है उसका उत्पत्ति स्थल क्या है, है ना। तो उसका उत्पत्ति स्थल क्या है, भूमध्य सागर है, है ना। भूमध्य सागर होगा, राइट आंसर आपका होगा। यहाँ पर विकल्प नंबर क्या होगा, देखिए भूमध्य सागर में उठी तूफानी हवाओं को ही तो पश्चिमी विक्षोभ कहते हैं, है ना। पश्चिमी विक्षोभ तो वही होता है। तो विकल्प नंबर यहाँ पर क्या जाएगा, सी नंबर के साथ जाएगा, बिल्कुल सही दिया गया जवाब। भारत में कितनी फसली फसली ऋतुएँ पाई जाती हैं, तो यहाँ पर आपकी तीन ही प्रकार के तो पाई जाती हैं, है ना, तीन प्रकार की हैं, एक रबी हो गया, एक खरीफ हो गया, है ना, और एक जायद की फसल हो गई, तीन ही प्रकार की तो हैं। विकल्प नंबर यहाँ पर तीन होगा। आगे बढ़ते हैं। भारत की उच्चतम वार्षिक वर्षा कहाँ पर दर्ज की गई, यहाँ पर देखिए बताना है, है ना। तो भारत की उच्चतम वार्षिक वर्षा यहाँ पर ये देखिए, ये आपको बताना आंसर क्या होगा, हाँ सी नंबर होगा, बिल्कुल सही है, मासिनराम मेघालय, हाँ बिल्कुल lekhpal में पूछा गया था। उस दिन को वर्षा दिन माना जाता है जिस दिन वर्षा होती है, मतलब कितने मतलब वर्षा हो आपको बताना है, यहाँ पर राइट आंसर बताना है कितना होगा।
है ना, एम एम लिखा हुआ है, एम एम या सेंटीमीटर में मापा जाता है वर्षा, है ना, कितने एम एम वर्षा हुई है। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा ढाई एम एम, ठीक है ना। यहाँ पर विकल्प नंबर क्या होगा, यहाँ पर सी नंबर होगा। देखिए 2.5 होगा, 2.5 अगर एम एम वर्षा होती है तो माना जाता है कि वर्षा उस दिन आपकी हुई है, ठीक है ना। ढाई एम एम है, विकल्प नंबर सी होगा। मरुस्थलीय मिट्टी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? यहाँ पर देखिए मिट्टी संबंधित प्रश्न हमारे स्टार्ट हो चुके हैं और यहाँ पर देखिए बताना है राइट आंसर क्या होगा। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा, विकल्प नंबर देखिए ये परीक्षा में पूछा गया था, इसमें नमक की मात्रा अधिक होती है। जो मरुस्थलीय मिट्टी के बारे में बोला गया कौन सा कथन गलत है, इसमें नमक की मात्रा अधिक होती नहीं, ये गलत है, है ना। तो यही वाला आपका आंसर होगा। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा, राइट आंसर आपका हो जाएगा। नगण्य बहुत कम होती है मिट्टी, है ना, तो इसलिए आपका आंसर होगा नमक इसमें बहुत डी नंबर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। शुष्क मृदा जिसे ठोस अथवा ठोस तथा छिद्र दोनों शामिल होते का एक इकाई आयतन द्रव्य भार कहलाता है। यहाँ पर देखिए जवाब देना है, आंसर क्या होगा 110 का। तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा कण घनत्व तथा स्थूल, है ना, कण घनत्व तथा स्थूल घनत्व, कण घनत्व भी होगा आपका और स्थूल घनत्व भी होगा। तो यहाँ पर याद रखेंगे शुष्क मृदा का एक इकाई आयतन द्रव्य भार क्या कहलाता है, कण घनत्व भी कहलाता है और स्थूल घनत्व भी कहलाता है, दोनों के दोनों होते हैं। एक संसाधन के रूप में मिट्टी के कटाव और ह्रास को मिट्टी के संबंध में प्रमुख खतरा माना जाता है। निम्नलिखित कौन सा विकल्प मिट्टी के संरक्षण का सर्वोत्तम उपाय नहीं है? यहाँ पर देखिए आपको बताना है राइट आंसर क्या होगा। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा बारिश के पानी में बह जाना, ठीक है, बारिश के पानी में बह जाना ये आपका सर्वोत्तम उपाय नहीं है। घास पात से ढकना ये है, आश्रय आवरण ये भी है आपका, और सम, समोच जुताई कंटूर कल्टीवेशन कहते हैं इसी को, ये तो है, लेकिन आपका यहाँ पर आपका सी नंबर वाला नहीं होगा आंसर। यहाँ पर देखिए ये प्रश्न कई बार पूछा गया है, खादर और बांगर निम्नलिखित में से किस प्रकार की मिट्टी है, है ना, कई बार हमने कराया है ये खादर और बांगर वाला, तो याद रखिएगा जलोढ़ मिट्टी का है, ठीक है ना, जलोढ़ मिट्टी है विकल्प नंबर यहाँ पर। देखिए नदियों के द्वारा लाई गई मिट्टी को ही तो जलोढ़ मिट्टी कहते हैं ना। इस मिट्टी में पोटाश की बहुत ज्यादा मात्रा होती है, नाइट्रोजन और फास्फोरस थोड़ा कम होता है इनकी अपेक्षा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए बताना भारत के कोई कोई क्षेत्रों में लाल मिट्टी पाई जाती है, मिट्टी के लाल रंग होने का मुख्य कारण क्या है? कुल मिला के आपको बताना है जो मिट्टी लाल रंग की जो पाई जाती है उसका मेन रीजन क्या है, कारण बताना है क्यों लाल होती है। तो यहाँ पर आपको हो जाएगा फेरस ऑक्साइड की उपस्थिति होती है, याद रखिएगा फेरस ऑक्साइड की उपस्थिति होती है इसी वजह से, ठीक है ना। विकल्प नंबर यहाँ पर सी होगा, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, चलिए यहाँ पर देखिए जवाब देना है टेरा रोसा शब्द का तात्पर्य क्या है। यहाँ पर देखिए बताना है टेरा रोसा शब्द का तात्पर्य क्या है। तो यहाँ पर आपका क्या होगा, इसका मतलब होता है लाल मिट्टी से। किससे मतलब होता है? लाल मिट्टी से होता है, ठीक है ना। ये एक प्रकार की लाल क्ले मृदा होती है और चूना पत्थर के अवक्षय से प्राप्त होती है। विकल्प नंबर यहाँ पर बी नंबर आपका हो जाएगा।
है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। कमेंट देखिए करते रहिए सभी लोग, है ना। कमेंट हालांकि कुछ ही लोगों के आ रहे हैं, लेकिन कमेंट सभी किया करिए, भले ही गलत हो जाए कोई दिक्कत नहीं, कम से कम आप अपना तुक्का भी चेक कर सकते हैं कि हमारा तुक्का लग रहा है कि नहीं लग रहा है, है ना। तेज हवाओं के द्वारा किस प्रकार की मिट्टी उड़कर आती है और जमा हो जाती है। हालांकि मेहनत से ही होता है सिलेक्शन, तुक्का उक्का तो आपका समय चला गया, बहुत कंपटीशन है समय के हिसाब से। और यहाँ पर देखिए आंसर बताना 115 क्या होगा, तो यहाँ पर आपका बलुई मिट्टी होगा, विकल्प नंबर डी होगा। यहाँ पर देखिए बताना लहरदार भूमि और रेतली मिट्टी की सिंचाई के लिए उपयुक्त विधि कौन सी है। अगर हम बात करते हैं लहरदार भूमि और रेतीली मिट्टी की सिंचाई के लिए उपयुक्त विधि कौन सी है, तो ये आपकी है फव्वारा, है ना, फव्वारा है, याद रखिएगा। हालांकि फव्वारा का नाम आपने सुना भी होगा अभी हाल ही में चर्चा में। चलिए यहाँ पर आंसर क्या होगा आपका, विकल्प नंबर आपका बी नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य में काली मृदा पाई जाती है? काली मृदा यानी मिट्टी पाई जाती है, किस राज्य में पाई जाती है यहाँ पर देखिए बताना है। तो ये आपकी पाई जाती है गुजरात में, ठीक है ना। गुजरात में भी है आपकी, महाराष्ट्र में भी है और तमिलनाडु में भी पाई जाती है थोड़ा बहुत, ठीक है। यहाँ पर आपका सी नंबर बिल्कुल सही दिया गया है। चलो आगे बढ़ते हैं। चलिए यहाँ पर देखिए बताना है मिट्टी भारत में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है, कौन सी मिट्टी पाई जाती है, है ना। तो ये भी प्रश्न हमने कई बार कराया, लगभग 40% भाग पर पाई जाती है, वो आपकी है जलोढ़ मिट्टी है। विकल्प नंबर यहाँ पर सी बिल्कुल सही दिया गया है जवाब। आगे बढ़ते हैं। भारत के किस राज्य में सबसे बड़ी अंतर्देशीय लवणीय आर्द्रभूमि है, है ना। चकबंदी lekhpal में पूछा गया था, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा सांभर नामक झील, है ना। भारत की सबसे बड़ी अंतर्देशीय लवणीय आर्द्रभूमि है, ये राजस्थान राज्य में स्थित है। सांभर नामक झील कहाँ पर है? ये राजस्थान में है। सांभर नामक झील है, कहाँ पर है? राजस्थान में। विकल्प नंबर यहाँ पर सी नंबर आपका हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए बताना, जहाँ ऋतु के अनुसार पेड़ों से पत्तियां झड़ जाती हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, है ना। ये तो बहुत अच्छा प्रश्न है, आसान भी कह सकते हैं, है ना। यहाँ पर देखिए आपको बताना है, देखिए हाँ यहाँ पर आपको बताना है, देखिए बहुत हम्म देखिए यहाँ पर आंसर बताना क्या होगा। आपने देखा नहीं होगा सागौन, पीपल के पेड़, नीम के पेड़, शीशम के, है ना, ये क्या होते हैं, इनकी पत्तियां झड़ जाती हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं। और यहाँ पर 20 नंबर का देखिए यहाँ पर सी होगा, हाँ बिल्कुल सही है, पर्णपाती वन होगा।